तो बेसिक्स कंप्लीट करने के बाद में अब अपन स्टार्ट करेंगे INTERNATIONAL TAX. ये आप मान सकते हैं आप इनकम टैक्स से कुछ अलग चीज पढ़ रहे हैं, मतलब अपना अलग इसके रूल्स है, रेगुलेशन से सब कुछ अलग है। आप जब बुक में देखेंगे तो INTERNATIONAL TAX आपको दे रखा है, उसमें कुछ टॉपिक्स दे रखे हैं, बट INTERNATIONAL TAX को मैं ग्रुप ऑफ चैप्टर्स बोलूंगा। मतलब INTERNATIONAL TAX अपने आप में अकेला नहीं है, ये थर्टी का दे रखा है, एग्जाम्स में फोर्टी तक आता है क्योंकि ऑप्शंस भी दिए जाते हैं। तो फोर्टी मार्क्स अगर कोई चैप्टर कवर कर रहा है, कोई टॉपिक कवर कर रहा है, तो उसमें क्या-क्या चीजें हैं। तो इंटरनेशनल टैक्सेशन के अंदर बहुत सारे टॉपिक्स मिलके ये बनता है और काफी बार हम इग्नोर कर देते हैं। देखिए एक टॉपिक है इसके अंदर जो हमको पढ़ना है, DTAA, ये चैप्टर भी बोल सकते हो तुम इंटरनेशनल के अंदर भी, डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट, ठीक है, ये अपना एक चैप्टर है। इसके अलावा जो हम इसके अंदर पढ़ेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट और जहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, ट्रांसफर प्राइसिंग। सेकंड जो अपन पढ़ेंगे वो ट्रांसफर प्राइसिंग पढ़ेंगे। एक्चुअल में है क्या कि कोई भी चैप्टर हो जिसके क्वेश्चंस ज्यादा नहीं है अपने फाइनल के मॉड्यूल में, तो इसके लिए अपन क्वेश्चन बैंक रेफर करेंगे जहां से अपन एडिशनल क्वेश्चंस भी कर पाए, और फाइनल में आपको बहुत अच्छे लेवल की प्रैक्टिस करनी है, तब जाकर के direct tax में मार्क्स आएंगे। पहले भी बता चुका हूं डीटी और लॉ में जो है कम मार्क्स आते हैं फाइनल के अंदर, आपको बहुत मेहनत करनी है उसके अंदर, ध्यान रखना है। इसके अलावा और कौन से चैप्टर आते हैं ये आप नोट भी कर लेना मेरे साथ। इसमें एडवांस रूलिंग आएगा, एक छोटा ही टॉपिक है। इसके अलावा एक और टॉपिक आएगा that is equalisation levy, और इसके अंदर एक और टॉपिक है जो तुम इंटर में भी पढ़ते हो, रेसिडेंशियल स्टेटस। इसके अलावा एनआर टैक्सेशन, इसके अलावा टीडीएस ऑन नॉन रेसिडेंट्स। ये सब हम एक ही टाइप के चैप्टर्स को मान के चलते हैं क्योंकि इनमें काफी हद तक जो है नॉन रेसिडेंट्स एंड ऑल इन्हीं का रोल आता है। तो इस वजह से जो ये चैप्टर्स है वो इसी जो है आ, बोल सकते हैं चैप्टर्स को ही बिलोंग करते हैं, सब टॉपिक्स है इनके सारे के सारे। यस, DTAA का फुल फॉर्म है डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट। ये सारे के सारे चैप्टर्स हमको पढ़ने हैं, आप इनको छोटे-छोटे चैप्टर मान सकते हो। सबसे बड़ा है ट्रांसफर प्राइसिंग। ट्रांसफर प्राइसिंग जो है सबसे बड़ा चैप्टर है इनके अंदर और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस भी है। ट्रांसफर प्राइसिंग अकेला टॉपिक 10 से 15 नंबर तक का आता है आपके एग्जाम्स में। तो अभी अपन स्टार्ट करने जा रहे हैं इंटरनेशनल टैक्सेशन। अब आज हम समझेंगे कि इस चैप्टर को पढ़ने की नीड क्या है। What is the need to study this chapter? देखिए ये चैप्टर अपने आप में अलग है, इसमें पढ़ते टाइम आपके प्रीवियस प्रोविजंस इतने काम नहीं आएँगे, हालाँकि डिडक्शंस के कुछ सेक्शंस काम आएँगे जो कि मैं आपको बता दूँगा पढ़ते टाइम में, और आपको याद भी होंगे एक दो तीन सेक्शंस तो, जो कि मेनली यहाँ पर एटी सी काम आता है, एटी डी काम आता है, एटी क्यू क्यू बी काम आता है और एटी टी टी ए काम आता है। ये चार सेक्शन सबसे ज्यादा जो है देखने को मिलते हैं जब अपन प्रैक्टिकल वगैरह करेंगे। आखिर इंटरनेशनल टैक्सेशन को पढ़ने की नीड क्या है, उसके बारे में बात कर रहा हूं। पहली बात देखिए, चलिए, ये एक व्यक्ति है मिस्टर शाहरुख खान। अब शाहरुख खान जो है ये कहाँ के हैं? इंडिया के, ठीक है। शाहरुख खान कहाँ के हैं? इंडिया के। अब ये शाहरुख खान क्या करता है, आउटसाइड इंडिया जाता है, यूएसए में, ठीक है। यूएसए में जाकर के ये कोई इनकम अर्न करता है। लेट से कि इसने जो है वो 20 लाख रुपीस की इनकम अर्न करी। अब शाहरुख खान ने 20 लाख रुपए जो कमाए हैं, क्या उस पे यूएस वाले टैक्स लेंगे या नहीं लेंगे?
लेंगे टैक्स। देखो टैक्स जो है मेनली दो बेसिस पर लगता है, सोर्स बेसिस और रेसिडेंस बेसिस। ये सोर्स बेसिस और रेसिडेंस बेसिस क्या होते हैं? सोर्स मतलब कोई देश किसी इनकम पर कब टैक्स लेता है, या तो इस इनकम को कमाने का सोर्स उस देश में हो, मतलब अक्रू उसी देश में हो रही हो, या फिर रेसिडेंस बेसिस मतलब तुम उस देश के रेसिडेंट हो, तो फिर पूरी दुनिया में जो भी इनकम कमाओगे वर्ल्ड वाइड इनकम पे टैक्स ले लेते हैं। तो सोर्स बेसिस पर यूएसए बोलेगा देखो तुम वैसे तो हमारे देश के रेसिडेंट नहीं हो, लेकिन क्योंकि तुम्हारी इनकम का सोर्स यहां पर है तो हम इस पर क्या लेंगे, टैक्स लेंगे। तो यूएस ने क्या करा, टैक्स ले लिया टेन परसेंट का, लेट से दो लाख रुपए का टैक्स जो है शाहरुख खान की इस इनकम पर देना पड़ा। और यूएस ने जो ये टैक्स लिया ये किस बेसिस पर लिया, सोर्स बेसिस पर, क्योंकि इस इनकम को कमाने का सोर्स कहां पर था, यूएसए में था। अब हुआ क्या कि शाहरुख खान इस इनकम को कमा करके इंडिया में लेकर के आया। अब जब वो शाहरुख खान इंडिया में लेकर के आया इस इनकम को, तो इंडिया वाले भी बोलते हैं कि तुमको इस पर टैक्स देना पड़ेगा। शाहरुख खान ने जवाब दिया कि मैं टैक्स ऑलरेडी यूएसए में दे चुका हूं भाई इस इनकम के ऊपर, तो मैं फिर से तुमको थोड़ी ना दूंगा। यूएसए वालों ने मुझसे टैक्स ले लिया। इनकम टैक्स वाले बोलते हैं उन्होंने जो भी टैक्स लिया वो सोर्स बेसिस पर लिया, वो वहां के कानून के अकॉर्डिंग लिया, हम भी तुमसे टैक्स लेंगे। बोला किस बेसिस पे लोगे? बोला रेसिडेंस बेसिस पर हम तुमसे टैक्स लेंगे, क्योंकि तुम इंडिया के रेसिडेंट हो और रेसिडेंट की इनकम पर तो वर्ल्ड वाइड इनकम पर जो है उसे टैक्स देना होता है, तो तुमको यहां पर भी आकर के जो है वो टैक्स देना होगा। बोला क्योंकि तुम हायर स्लैब रेट में आते हो तो थर्टी परसेंट का जो है तुमको यहां पर भी टैक्स देना पड़ेगा, वो भी कितने पर, जितनी इनकम कमाई थी, बीस लाख का। बोला वो तो आपने टैक्स दे दिया वो अलग बात है, इनकम तो आपने बीस की कमाई तो थर्टी परसेंट का टैक्स यहां पर दे दो, छह लाख रुपए तुमको यहां देने पड़े। शाहरुख खान जो है चिंतित हो गया कि यार देखो वहां पर दस परसेंट दो लाख का टैक्स वहां ले लिया, छह लाख का टैक्स यहां ले लिया, आठ लाख रुपए तो ऐसे ही चले गए, हाथ में आए बारह लाख रुपए, मतलब इतना रुपया तो मैंने टैक्स के रूप में ही गवा दिया। तो ये इसकी प्रॉब्लम हो गई। ये समझ तो गया कि जो यूएसए टैक्स ले रहा है, मैं वहां का रेसिडेंट नहीं हूं फिर भी ले रहा है, तो क्यों ले रहा है, सोर्स बेसिस पर। तो बाकी कंट्रीज में भी यही रूल चलते हैं, पूरी दुनिया में जो भी देश है वो दो बेसिस पर टैक्स लेते हैं, या तो सोर्स बेसिस के आपने वहां उस उन देश से इनकम कमाई होगी, और या फिर रेसिडेंस बेसिस के तुम रेसिडेंट ही उस देश के हो तो वो तो टैक्स लेना ही लेना है, कहीं भी कमाओ। अब लेकिन यहां पर एक समस्या हो गई, आज के टाइम पर जो है वो ग्लोबलाइजेशन का वर्ल्ड है, सब लोग सारे देशों के साथ, देशों के साथ में ट्रांजेक्शन करते हैं। यही सेम बात हुई, जस्टिन बीबर इंडिया में आया, इंडिया में शो करा, पैसा कमाया, फिर इंडिया वाले टैक्स ले रहे हैं, यूएस वाले ले रहे हैं, वो भी परेशान कि यार ये तो गलत है। तो होता क्या है कि जब एक व्यक्ति अलग-अलग जगह से इनकम कमाता है, अलग-अलग देशों में इनकम कमाता है, तो वहां के देश भी टैक्स लेते हैं और भारत भी उनसे टैक्स लेता है। तो अब ये जो है काफी ज्यादा कियोस्क क्रिएट करता है, काफी ज्यादा जो है लोगों के मन में एक तरीके से ये भावना पैदा कर देता है कि यार क्या कमा के भी क्या फायदा, इतना पैसा तो टैक्स में ही जा रहा है। अब ये गलत भी हो रहा है कि एक ही इनकम पर दो-दो बार टैक्स देना पड़ रहा है। तो इन प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन के लिए बनाए जाते हैं DTAA, जो चैप्टर भी अपन यहां पर पढ़ने वाले हैं, डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट। तो DTAA पे हम पढ़ेंगे कि इन प्रॉब्लम्स का क्या सॉल्यूशन सरकार ने, गवर्नमेंट ने निकाल रखा है। ये अपन यहां पर एक चैप्टर आएगा DTAA, उसमें पढ़ेंगे। और रेसिडेंशियल स्टेटस एक चैप्टर है जिसमें आप पढ़ोगे कि रेसिडेंट नॉन रेसिडेंट कैसे निकालते हैं, कैसे टैक्स लिया जाता है वगैरह, और वो तुमको थोड़ी बहुत नॉलेज भी होगी, याद भी होगा रेसिडेंट। अब इसके अलावा एक और समस्या आ गई, एक और समस्या क्या आ गई देखो, ये एक कंपनी है नेस्ले इंडिया की, और ये एक और कंपनी है नेस्ले यूएसए की। सपोज कि इंडिया में टैक्स तो थर्टी परसेंट लिया जा रहा है और यूएस में कंपनी से टैक्स जो है वो ट्वेंटी परसेंट लिया जा रहा है। कंपनी को काम तो दोनों जगह करना है, लेकिन कंपनी थोड़ा दिमाग लगा रही है, सोच रही है यार क्यों ना अपनी इनकम को या इंडिया में कम शो किया जाए और यूएस में ज्यादा शो किया जाए। क्यों? क्योंकि एट the end अपने दस परसेंट तो बच रहे हैं ना टैक्स वाले। तो ये लोग क्या करते हैं, ये अपनी इनकम्स को और प्रॉफिट्स को अपनी एसोसिएट कंपनीज के नाम पर ट्रांसफर कर देते हैं। मान लो यहां से ये कुछ माल खरीद मंगवाएंगे नेस्ले यूएस से और वो महंगी रेट में खरीदेंगे जानबूझ के, तो जब ये खरीद रहे हैं तो इनका तो खर्चा हो गया, वो ये पी एंड एल में खर्चे को ज्यादा डेबिट कर देंगे, इनका खर्चा और इसकी इनकम, पैसा बाहर तो जा नहीं रहा है। तो एक तरीके से हुआ क्या, इधर ज्यादा खर्चा बता के प्रॉफिट कम कर दिया, इधर इनकम ज्यादा होके प्रॉफिट बढ़ा दिया। अब इधर वाली का प्रॉफिट बढ़ भी गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमको तो वो तो चाहिए ही था, यहाँ बीस परसेंट ही टैक्स देना, यहाँ कितना देना था, तीस परसेंट टैक्स देना था। इसी तरीके से कई बार ऐसा भी होता है कि नेस्ले इंडिया को कोई चीज की जरूरत है, ठीक है, तो अभी तो इन्होंने क्या करा, खरीदा। अब ऐसा भी होता है कि बेचने के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, बेचने के पॉइंट ऑफ व्यू से नेस्ले इंडिया ने नेस्ले यूएसए को मान लो मैगी बेची, और मैगी जो है वो बेची इसने सिर्फ दो रुपए की एक। सर कम में क्यों बेची होगी बताओ रीजन? कम में इसलिए बेची इसने क्योंकि जब ये कम में बेचेगी तो इसकी रेवेन्यू कम आएगा सेल का, और सेल का रेवेन्यू कम होगा तो ऑटोमेटिकली इस डील पर जो टैक्स बनेगा वो भी क्या होगा, कम होगा। तो कंपनीज क्या करती है, कई बार या तो महँगी रेट में खरीद करके अपने प्रॉफिट को कम करने की कोशिश करती है, या सस्ती रेट में सेल दिखा करके भी अपनी इनकम और प्रॉफिट को कम दिखाने की कोशिश करती है। तो इस टाइप की प्रैक्टिसेस जो कंपनी करती है इनका क्या किया जाए, इस बात के सॉल्यूशन के लिए बनाया गया एक चैप्टर टॉपिक जिसका नाम है ट्रांसफर प्राइसिंग। हो सकता है आपने कॉस्टिंग में भी ये चैप्टर देखा और पढ़ा होगा, लेकिन यहां इसका मतलब अलग है, कॉस्टिंग से लेना देना नहीं है, कहीं तुम सोचो हम वैसा करने वाले हैं। ट्रांसफर प्राइसिंग इनकम टैक्स में अलग है और आपकी कॉस्टिंग के अंदर जो है ये बिल्कुल अलग रहने वाला है। तो ये दो टॉपिक्स अपने मेनली रहने वाले हैं जो कि अपन को डिस्कस करने हैं सबसे पहले, और ये दो टॉपिक ही अकेले बीस नंबर जो है लेकर के जाते हैं। फिर इसके अलावा advance ruling, equalisation levy, residential status, even कुछ चैप्टर तो अपनी बुक में दे ही नहीं रखे फाइनल की, फिर भी अपन को पढ़ने हैं। आप फाइनल की बुक में ढूंढो, क्या पीजीबीपी दे रखा है, क्या कैपिटल गेन दे रखा है, क्या डिडक्शन दे रखा है, दे ही नहीं रखे। क्लबिंग दे रखा है, सेट ऑफ दे रखा है, नहीं, फिर भी हमको पढ़ने हैं वो। अगर तुम वो नहीं पढ़ोगे तो तुम फाइनल वाली चीजें नहीं समझ पाओगे, और फाइनल में क्वेश्चन भी आते हैं उन चैप्टर्स। तो ध्यान रखें, जो अपन फाइनल की direct tax पढ़ रहे हैं तो इंटर वाली तो पढ़नी है अपन को, और एक्स्ट्रा और पढ़ना है। इसका मतलब हमको फाइनल के अंदर पीजी मेनली जो है बाकी तीन हेड इतने काम के नहीं है, सैलरी कोई काम का नहीं है ज्यादा, हाउस प्रॉपर्टी भी ज्यादा काम का नहीं है, ठीक है, बाकी तीन क्या और बाकी ये तीन हेड तो काम के हैं। आपका पीजीबीपी, अदर सोर्स और कैपिटल गेन, तीनों हेड हमको यहाँ पढ़ने होंगे। पीजीबीपी को इन डिटेल पढ़ना है, पीजीबीपी से पंद्रह पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस भी आते हैं, लेकिन लेवल ऑफ स्टडी बदल जाएगा, क्वेश्चन जो करेंगे अपन उनका भी लेवल बदल जाएगा। कैपिटल गेन जो है एक चैप्टर अपना आएगा बिजनेस रीस्ट्रक्चरिंग, उसके साथ लिंक्ड है, फाइनल का मॉड्यूल देखोगे तो वहां पर दिखेगा, तो कैपिटल गेन पढ़ना है। अदर सोर्स जो है वो कुछ भी क्वेश्चन आ जाता है कहीं से ही, वो भी पढ़ना है। डिडक्शन पढ़ना जरूरी है क्योंकि डिडक्शन नहीं आता होगा तो तुम फाइनल के कई सारे चैप्टर को समझ ही नहीं पाओगे। टीडीएस भी कहीं भी आ जाता है तो टीडीएस पढ़ना भी जरूरी है। क्लबिंग इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है जो इंटर से है चैप्टर। इवन इनकम टैक्स में मैं बता दूं इंटर फाइनल होता ही नहीं है, टैक्स तो टैक्स है चाहे इंटर की हो या फाइनल की हो। आपने जो इंटर में कोई प्रोविजन पढ़ा होगा वही सेम प्रोविजन अभी फाइनल में भी, ऐसा तो नहीं है कि कोई बदल गया। तो टैक्स पढ़नी है हमको तो। अब वो टैक्स में जो मैं आपको चाहे इंटर बोलूं या फाइनल बोलूं ऐसा नहीं बोलूंगा, अपन तो टैक्स पढ़ रहे हैं, अब उसको इंटर फाइनल में बांटने की जरूरत नहीं है। लेकिन आपको समझाने के लिए मैं ये बता रहा हूं कि कुछ चैप्टर जो आप इंटर में पढ़ के आ चुके हो वो हमको फिर से यहां पर पढ़ने पड़ेंगे।
और काफी सारे नए चैप्टर भी हमको पढ़ने पड़ेंगे। ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग वो इंटर वाले टॉपिक्स में ही अपन को लगना है, फाइनल वाले में ज्यादा नहीं लगना। अब यहाँ पर आप देखोगे तो अलग अलग सेगमेंट्स बटे हुए हैं। एक INTERNATIONAL TAX का सेगमेंट है, एक PGBP capital gain and all इनका सेगमेंट है, एक असेसमेंट प्रोसीजर जहां पर थियोरेटिकल है पूरा सब कुछ, रिटर्न फाइलिंग की डेट, अपील कि भाई आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में अपील करनी है तो कैसे करेंगे वगैरह वगैरह, बहुत सारी चीजें वहां पर उस सेगमेंट के अंदर आएगी। और एक मिसलिनियस सेगमेंट्स भी है जिसमें ब्लैक मनी एक्ट आ गया, आपका आईसीडीएस आ गया, इस तरीके से आपका जो सिलेबस है वो बटा हुआ है। सबसे ज्यादा नंबर यही कवर करता है। अब आप रेसिडेंशियल स्टेटस देख रहे हो, फाइनल की बुक में आपको मिलेगा ही नहीं, ढूंढ लो आप, जबकि आप पेपर देखोगे तो उसमें क्वेश्चन आ रखा है, तो इसीलिए पढ़ना जरूरी है। और एडवांस रूलिंग वगैरह तो दे रखे हैं, बाकी सर DTAA भी आपका दे ही रखा है, वो तो सबसे मेन चीज में आता है। टीडीएस भी जो है थोड़ा दे रखा है, थोड़ा नहीं दे रखा है, लेकिन हमको पूरा पढ़ना है। तो इस तरीके से जो है अपन को चैप्टर्स कवर करके चलने, टॉपिक्स कवर करके चलने, और हमने ये चैप्टर क्यों पढ़ना है उसका भी अपन ने बात देखी। ज्यादा अभी मैं नहीं ले रहा हूं क्योंकि हमको पूरा चैप्टर स्टार्ट करना है। और सबसे पहले अपन क्या पढ़ेंगे, DTAA पढ़ेंगे इसके अंदर, फिर अपन पढ़ेंगे transfer pricing. DTAA transfer pricing long topics है, अपन को अप्रोक्सीमेट मिनिमम 15 से 20 लेक्चर तो इन्हीं में लग जाने हैं। DTAA छोटा है लेकिन ट्रांसफर प्राइसिंग बड़ा है। DTAA का एग्जाम में 8 नंबर का क्वेश्चन आता है, फिक्स है, छोटा सा 3-4 दिन का चैप्टर है, तो आपको ये पहले से पता होगा कि भाई DTAA तो आ रहा है। ट्रांसफर प्राइसिंग 10 से 15 नंबर का आता ही आता है। तो अगर इंटरनेशनल हमने कर लिया अच्छे से तो आपके पास होने का तक का जुगाड़ हो गया सिर्फ एक चैप्टर के बेसिस पर। इवन ये 40-40 नंबर तक का पेपर में आता है, मैं कभी पेपर अपन देखेंगे तो मैं बताऊंगा। देखो 48 मार्क्स तक का भी ये चैप्टर आपको पेपर में दिखा है, 48 मार्क्स तक का। वो क्यों होता है 48 ऑप्शंस मिला करके, लेकिन हम कर सकते हैं हमारी इच्छा हो तो, क्योंकि ऑप्शन में है, लेकिन आप ऑप्शन करना चाहते हो तो कर सकते हो। लेकिन जनरली 30 नंबर मॉड्यूल में दे रखे हैं तो 30 नंबर तो मिनिमम आता ही आता है। एमसीक्यूज वगैरह का लेवल भी फाइनल में आपका बदल जाएगा, ऐसा नहीं है कि वो लेवल आएगा। और ये अपने आप में ये चैप्टर ही बहुत बड़ा है, बहुत प्रोविजन है इसमें, 100 पेज है अकेले बुक के, इसी के ऊपर चैप्टर जो अपनी बुक है 100 सवा सौ पेज तो अकेले INTERNATIONAL TAX ने लिए, तो वो अपन को पढ़ना है। क्वेश्चन भी साथ साथ में करने, उसके लिए अपने आप में क्वेश्चन बैंक है। चलिए नेक्स्ट क्लास से इसमें डिटेल स्टार्ट करेंगे, आज अपन इतना ही कर रहे हैं, ज्यादा नहीं कर रहे। हाँ जी, चलिए लास्ट क्लास से आगे बढ़ेंगे आज अपन। और अपन ने लास्ट क्लास में स्टार्ट किया था इंटरनेशनल टैक्सेशन, आज उसमें आगे बढ़ेंगे और जो पहला टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं that is DTAA, direct taxation avoidance agreement, अपना पहला टॉपिक होने वाला है, तो उसको स्टार्ट करेंगे।
यस, तो इस क्लास में अपन स्टार्ट करने वाले हैं double taxation avoidance agreement. Last class में अपन ने इंट्रोडक्शन देख लिया था कि इंटरनेशनल टैक्सेशन में कौन-कौन से टॉपिक्स कवर होंगे और DTAA क्यों पढ़ते हैं, ये भी अपन ने लास्ट क्लास में देखा था। अब इसको समझने वाले हैं कि आखिर इसके अंदर क्या होने वाला है और 8 मार्क्स का क्वेश्चन जो है जनरली अपन को ये देखने को मिलता है इस टॉपिक से, ओनली DTAA वाले टॉपिक से, बाकी तो अलग है ही, ओनली इस, इस टॉपिक से ही जो है हमको 8 मार्क्स का क्वेश्चन मिल जाता है काफी बार। देखिए लास्ट क्लास में भी अपन ने बात करी थी कि DTAA क्यों पढ़ते हैं, कि जब एक ही व्यक्ति की इनकम पर टैक्स दो-दो कंट्रीज में लग रहा हो। जैसे अपन ने लास्ट क्लास में शाहरुख खान का एग्जाम्पल देखा था, उसके अंदर अपन ने क्या देखा था कि वो यूएस गया था शो करने, तो यूएस के अंदर भी उसको टैक्स देना पड़ा, देन इंडिया में आया तो इंडिया में भी टैक्स ले, ले लिया। क्यों ले लिया? यूएस ने सोर्स बेसिस की वजह से टैक्स ले लिया कि इनकम कमाने का सोर्स इंडिया में है तो टैक्स दो। और इंडिया ने क्यों टैक्स ले लिया था बताओ? इंडिया ने क्यों टैक्स लिया था? रेसिडेंस बेसिस की वजह से। तो वर्ल्ड में टैक्स दो ही बेसिस पर लिया जाता है, one is source basis, another one is residence basis. अगर किसी इनकम का सोर्स इंडिया में है कमाने का तो टैक्स लेंगे, या फिर दूसरी कंट्रीज में सोर्स है तो वो कंट्री ले लेती है। और दूसरी बात जिस पर टैक्स लिया जाता है वो है रेसिडेंस बेसिस। अगर तुम रेसिडेंट हो कहीं के तो भी तुमसे जो है वो टैक्स ले लिया जाएगा, उस वजह से लिया गया था। तो अब उसी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए अपन पढ़ने वाले हैं डबल टैक्सेशन। डबल टैक्सेशन के अंदर अपन देखेंगे कि आगे क्या होने वाला है। सबसे पहली बात तो टैक्स डबल बार लगता कैसे है, क्यों लगता है, ऐसा क्या हो जाता है कि टैक्स दो बार लग जाता है। तो डबल टैक्सेशन जो है वो दो टाइप के होते हैं। एक को अपन बोलते हैं इकोनॉमिक डबल टैक्सेशन एंड दूसरे को अपन बोलते हैं जुडिशियल डबल टैक्सेशन। अब यहां से एमसीक्यू फ्रेम हो सकता है, छोटा क्वेश्चन बन सकता है कि इकोनॉमिक डबल टैक्सेशन क्या होता है या फिर जुडिशियल डबल टैक्सेशन क्या होता है। तो इसके बारे में देखते हैं आइए कि आखिर इकोनॉमिक और जुडिशियल डबल टैक्सेशन क्या होते हैं। पहली बात करें इकोनॉमिक डबल टैक्सेशन, तो यहां पर क्या बोला गया है, जब एक ही income taxed two or more country but in the hands of different tax payer, for example business profit and dividend in different countries. मतलब क्या है इसका, क्या समझाया जा रहा है, क्या बोला जा रहा है इसका?
एक ही इनकम दो कंट्रीज में टैक्सेबल हो रही है। और कोई इंटरप्रिटेशन निकल सकता है इसका? सेम इनकम, एक ही इनकम टैक्स होती है in two or more country but in the hands of different tax payer. मतलब फिर एक बात बोली गई कि business profit and dividend in different countries. मतलब क्या है, देखो समझो, जैसे मान लो कोई कंपनी है यूएस की, उसने पैसा कमाया तो उसके लिए वो कौन सी नेचर की इनकम है? Business nature. क्या वो उस पर टैक्स देगी? बिल्कुल देगी। अब आप उस यूएस कंपनी में माइक्रोसॉफ्ट में इन्वेस्टर हो, तो वो अब आपको क्या बांटेगी? डिविडेंड बांटेगी। और डिविडेंड इनकम तुम कमाओगे उस पर भी क्या लेंगे तुमसे? टैक्स लेंगे। तो एक ही इनकम, ठीक है, दो अलग अलग कंट्री में टैक्सेबल हो जाएगी। हम यहाँ पर इंडिया में टैक्स देंगे, वो यूएस वाली ने तो दिया ही है, ठीक है। और यहाँ पर साथ ही साथ में क्या बोला गया है कि एक ही नेचर की इनकम है और टैक्स पेयर क्या हो, डिफरेंट, तो इसको बोलते हैं इकोनॉमिक डबल टैक्सेशन। दो अलग अलग इकोनॉमीज, दो अलग अलग देश जो है वो टैक्स लगा रहे हैं। एक होता है जुडिशियल डबल टैक्सेशन। इसमें क्या है देखिए, टू और मोर स्टेट मतलब सरकारें levy taxes on same entity on same income for identical period. ये अराइज होता है overlapping claim of tax jurisdiction, tax treated largely prevent mitigation judicial. मतलब क्या है इसका समझिए। अभी जो अपन ने शाहरुख खान वाला एग्जांपल लिया कि एक ही इनकम यूएस में टैक्स लगा सेम नेचर की इनकम पर और उसी इनकम पर टैक्स लगा इंडिया में आकर के फिर से, जब एक सेम ही इनकम पर सेम ईयर की इनकम पर टैक्स उधर वाली कंट्री में भी लग रहा है और इधर वाली कंट्री में भी लग रहा है, तो इसको क्या बोलते हैं? Judicial double taxation. अभी देखिए इसको अगर अपन समराइज करें तो क्या निकल के आता है, आपको साथ साथ में इनको नोट भी करना है शॉर्ट में, वैसे तो नोट्स आपको मिलेंगे, बुक आपको मिलेगी, लेकिन साथ साथ में इनको शॉर्ट में नोट भी कर लेना। तो जो डबल टैक्सेशन होते हैं दो टाइप के हो गए, एक क्या हो गया इकोनॉमिक डबल टैक्सेशन और सेकंड वन को हम बोलते हैं जुडिशियल डबल टैक्सेशन।
इकोनॉमिक डबल टैक्सेशन क्या होता है? सेम इनकम है बट डिफरेंट नेचर है उसके, and in the hands of different assessee it is taxable. जैसे एक कंपनी के लिए बिजनेस इनकम है वो उस पर टैक्स देगी, then as a dividend share holder को बांटेगी तो वो एज ए डिविडेंड उस पर टैक्स देगा। जुडिशियल डबल टैक्सेशन क्या होता है? When same income of same person is taxed in two different company, two different countries. दो अलग-अलग कंट्रीज में जब सेम इनकम है उस पर टैक्स लगता है। जो शाहरुख खान वाला एग्जांपल हमने देखा था, यूएस में शो करा, वहाँ पर भी टैक्स लगा, यहाँ आकर के आया वापस इंडिया ने भी टैक्स ले लिया। तो this is called and known as judicial double taxation. अब यहाँ पर आगे अगर अपन जाकर के देखें तो वही सेम बात बोली गई है जो हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। देखिए क्या बोला गया है यहाँ पर, आज के मॉडर्न वर्ल्ड में ग्लोबलाइजेशन आ गया है। लास्ट क्लास में भी ये बात करी थी, बिजनेस जो है अब वो किसी सिंगल ज्योग्राफिकल टेरिटरी में लिमिट नहीं रहा है अभी। आज एक माइक्रोसॉफ्ट कंपनी है तो वो पूरे वर्ल्ड में बिजनेस कर रही है, कोका कोला कंपनी पूरे वर्ल्ड में बिजनेस कर रही है। तो जब वो पूरे वर्ल्ड में बिजनेस करते हैं तो होता क्या है कि वो अलग-अलग जगह पर इनकम कमाते हैं, और जब अलग-अलग जगह पर इनकम कमाई जाती है तो वहाँ पर टैक्स लिटिगेशन आ जाते हैं कि अब कौन सी कंट्री में कितना टैक्स लगेगा, कैसे लगेगा, कैसे देना है, वो सारी बातें।
मेनली जो कंट्रीज टैक्स लेती है, और मैंने अभी भी आपको बताया कि किसी भी इनकम का टैक्सेशन दो बेसिस पर किया जाता है। एक तो सोर्स ऑफ इनकम बेसिस पर, या तो उस इनकम का सोर्स कहाँ है, आपकी उस कंट्री में है जो भी टैक्स लगा रही है, या फिर कंट्रीज क्या करती है, किस बेसिस पर टैक्स लगाती है, रेसिडेंशियल स्टेटस के बेसिस पर टैक्स लगाती है। अब मान लीजिए शाहरुख खान का सेम एग्जांपल पर वापस बात करें तो यूएस ने उससे टैक्स क्यों लिया, क्योंकि वहाँ पर इनकम का सोर्स था, तो यूएस ने टैक्स लिया सोर्स बेसिस पर। फिर इंडिया ने क्यों ले लिया, इंडिया ने किस बेसिस पर लिया, रेसिडेंस बेसिस पर टैक्स लिया, कि वो वहाँ का रेसिडेंट था इसलिए उससे जो है वो टैक्स लिया गया। अब यहाँ पर होता क्या है कि अब हो जाता है कि भाई एक ही इनकम पर दो दो बार टैक्स लग जाता है। नोट करने के लिए एक मिनट, फटाफट से नोट कर लो ताकि अब अपन आगे बढ़े। चलिए, अब होता क्या है कि एक ही इनकम पर दो बार टैक्स लगना is called as known as double taxation. तो डबल टैक्सेशन क्या होता है इसके बारे में जान लेते, फिर इसी के बारे में हमको आगे डिटेल में पढ़ना है। डबल टैक्सेशन क्या होता है भाई, जब एक ही इनकम पर दो दो बार टैक्स लग रहा है तो इसको अपन क्या बोलते हैं, डबल टैक्सेशन बोलते हैं। अब इसको ठीक कैसे करें, क्योंकि ये चीज तो गलत है, इसको ठीक करने का भी अभी रास्ता है। When same income is taxed twice, then it is known as double taxation. अब ये डबल टैक्सेशन हो तो गया, अब करे क्या भाई, दो बार टैक्स लग रहा है, कोई सॉल्यूशन लेकर के आओ। तो पूरे दुनिया की सरकारें आपस में मिल बैठ करके बैठी और उन्होंने बोला कि यार अपन को कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, ऐसे तो फिर ग्लोबलाइजेशन पॉसिबल ही नहीं होगा। अभी मान लो कोई भी इनकम कमाने आएगा ही नहीं, फिर दूसरी कंट्रीज में जाएगा ही नहीं, तो क्या करे। तो इसके लिए फिर क्या एक सॉल्यूशन लेकर के आया गया।
काफी देशों की गवर्नमेंट्स ने आपस में DTAA बनाना चालू किया। DTAA क्या होते हैं? Double taxation avoidance agreement. Governments ने इसको बनाना चाल, चालू किया, डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट बोलते हैं इसको। अब ये देश क्या करते हैं, आपस में बैठते हैं, मान लो इंडिया यूएस बैठेंगे, इंडिया चाइना वाले बैठ गए, ठीक है, इंडिया रशिया वाले बैठ गए, और वो आपस में बैठ करके एग्रीमेंट बनाते हैं कि यार देखो हमारे आदमी भी तुम्हारे यहाँ इनकम कमाने को आते हैं और तुम्हारे आदमी भी हमारे यहाँ इनकम कमाने को आते हैं, तो इसका सॉल्यूशन क्या करें, कैसे टैक्स ले भाई। अब ये आपस में बैठ करके अलग-अलग कंडीशंस पर राजी होते हैं। अब ये भी आपस में बैठ करके क्या कर लेते हैं, एग्रीमेंट कर लेते हैं, और इस एग्रीमेंट में क्या दी जाती है, कोई ना कोई रिलीफ दी जाती है टैक्स पेयर्स को। लोगों को क्या करी जाती है, रिलीफ दी जाती है, डबल टैक्सेशन से रिलीफ दिलाई जाती है। अब ये जो रिलीफ होती है ये दो तरीके से दी जा सकती है टैक्स पेयर को, कि हम तुम्हें राहत दे रहे हैं इस डबल टैक्सेशन से। एक टाइप ऑफ रिलीफ को हम बोलते हैं बायलैटरल रिलीफ, और अनदर टाइप ऑफ रिलीफ्स को बोला जाता है यूनिलैटरल रिलीफ। एक तो होती है बायलैटरल रिलीफ और एक होती है यूनिलैटरल रिलीफ। बायलैटरल रिलीफ जो है वो हम आगे पढ़ेंगे अभी कि वो सेक्शन 90 में दी जाती है, और यूनिलैटरल रिलीफ हम पढ़ेंगे कि ये सेक्शन 91 में दी जाती है। अब देखिए यहां पर है क्या, कई बार ऐसा हो जाता है, देखो ये INTERNATIONAL TAX का ये टॉपिक तुम पढ़ रहे हो ना, ये इनकम टैक्स से हटके है, इनकम टैक्स नहीं है ये, इनकम टैक्स से एक्स्ट्रा है। अब ध्यान से समझिएगा इसको। कई बार क्या हो जाता है कि इनकम टैक्स के प्रोविजंस और ये जो DTAA बनाए जाते हैं, इनके बीच में क्या हो जाता है, कॉन्ट्राडिक्शन हो जाता है।
कि भाई इनकम टैक्स में कुछ अलग, DTAA में कुछ अलग, एक ही बात के लिए, तो अब क्या करें? तो फिर उस केस में क्या होता है कि इन दोनों के बीच में कॉन्ट्राडिक्शन है तो किसके प्रोविजन प्रिवेल करते हैं? DTAA के। तो अगर आपसे पूछा जाए if there is any contradiction between the provisions of income tax and DTAA, तो किसके प्रोविजंस प्रिवेल करेंगे? DTAA के प्रोविजंस प्रिवेल करेंगे। और DTAA में क्या होती है? रिलीफ्स होती है टैक्स पेयर्स के लिए, बायलैटरल नेचर की। बायलैटरल मतलब द्विपक्षीय, दोनों पक्ष आपस में बैठ करके रिलीफ दे रहे हैं। यूनिलैटरल मतलब एक पक्षीय, एक पक्षी रिलीफ दे रहा है। वो कैसे, वो आगे डिटेल आ रही है उसकी वजह से। अब एक और बात यहां पर बताई गई है, बड़े ध्यान से सुनिएगा। हमने ये चीज तो बता दी, अगर कॉन्ट्राडिक्शन है तो DTAA प्रिवेल करेगा। मान लो कोई इनकम है, जैसे मान लो कोई रॉयल्टी की इनकम है, अब उस रॉयल्टी इनकम पर टैक्स की रेट इनकम टैक्स में तो दे रखी है थर्टी परसेंट, एग्जाम्पल के लिए ले रहे हैं, और वहीं जो DTAA बना है उसमें रेट लिख रखी है टेन परसेंट। कौन सी रेट से टैक्स लगेगा बताओ? कौन सी रेट से टैक्स लगेगा इस केस में? अगर किसी टैक्स रेट कितनी लगेगी इस केस में? टेन परसेंट लग जाएगी सर, ऑब्वियस सी बात है। एक और एग्जांपल लेता हूं, फिर दोनों को कंपेयर करते हैं। अगेन मान लो कोई रॉयल्टी इनकम है, अब इस रॉयल्टी इनकम में वही एक तो इनकम टैक्स और एक DTAA। इनकम टैक्स के अंदर जो इसकी टैक्स की रेट है सपोज वो है टेन परसेंट और DTAA में लिखी हुई है थर्टी परसेंट। टैक्स रेट क्या लगेगी? टैक्स रेट लगेगी टेन परसेंट। सर ऐसे कैसे? देखिए क्या है, अगर दोनों में कॉन्ट्राडिक्शन हो तो किसके प्रोविजन प्रिवेल करेंगे? DTAA के। बट आपको प्रोविजंस इस तरीके से अप्लाई कर रहे हैं जिसमें असेसी का फायदा हो। तो अगर मान लो किसी इनकम पर दो दो टैक्स रेट्स है तो जिसमें असेसी को फायदा हो रहा होगा वो वाली टैक्स रेट लगाई जाएगी। तो इसका मतलब इन दोनों में से किसमें फायदा है? इसमें टेन परसेंट लगाने में। इधर देखो किसमें फायदा है असेसी का, टेन परसेंट। अभी इसको पढ़ते फिर अभी नोट आप बाद में करिएगा, अभी नोट वगैरह नहीं करना है। देखो क्या बोला गया है, Effect of double taxation agreement, अभी समझ रहे हैं, फिर नोटिंग वगैरह का सारा बाद में होगा, अभी अपन बेस बना रहे हैं, हो क्या रहा है आखिर। अब यहां पर देखिए, पहली बात बोली गई कि इनकम एक ही कंट्री में टैक्सेबल होती है जनरली, आगे लेकिन इसके एक्सेप्शंस भी है। अगर कोई इनकम दोनों कंट्री में टैक्सेबल हो रही है तो जनरली होता क्या है, मान लो कोई इनकम यूएस में भी टैक्सेबल हो रही है, इंडिया में भी हो रही है, ऐसा DTAA है, तो फिर उसमें जनरली एक कंट्री इस बात पर राजी हो जाती है कि तुम जो दूसरी कंट्री में टैक्स पे करोगे ना, उतने का हम तुम्हें क्रेडिट दे देंगे, मतलब उतने से तुम्हारा टैक्स कम कर देंगे। मान लो शाहरुख खान जो है 10 लाख की इनकम कमाई यूएस में, यूएस में भी टैक्स दे दिया जाकर के, फिर इंडिया में आ रहा है, इंडिया फिर से टैक्स मांग रहा है, तो इंडिया बोलता है हम एक काम कर सकते हैं, हम DTAA बनाते हैं यूएस के साथ, और हम क्या करेंगे कि हम टैक्स तो तुमसे लेंगे, लेकिन जितना टैक्स तुम यूएस में पे करके आ चुके हो ना, उसका क्या दे देंगे तुमको क्रेडिट, उतना टैक्स तुमका क्या, तुम्हारा क्या कर देंगे, कम कर देंगे। ऐसा भी होता है, आगे प्रैक्टिकल आएंगे इसके तो बात करेंगे अपन। Both the countries, then tax paid in one country is allowed as deduction from the tax payable in other country as per the agreement. तो जनरली होता क्या है कि तुमने जो दूसरे देश में टैक्स दिया है उसका क्या दे दिया जाता है, क्रेडिट दे दिया जाता है। इस टाइप के एग्रीमेंट्स होते हैं। अभी कोई कंसेप्ट नहीं पढ़ रहे हैं अभी अपन, अभी अपन पढ़ रहे हैं DTAA कैसे होते हैं। अब अपन आते हैं प्रोविजंस पर। Also if provision of income tax act are more beneficial to the assessee than DTAA, income tax के प्रोविजन DTAA से ज्यादा फायदेमंद साबित हो रहे हैं, तो फिर उस केस में क्या होगा, provision of income tax act will be applicable. और यदि एग्जाम्पल देख लो, एग्जाम्पल ये है कि भाई DTAA के अकॉर्डिंग तो 35% टैक्स लग रहा है और इनकम टैक्स के अकॉर्डिंग 10% ही लग रहा है, तो बताओ कौन से फॉलो करने चाहिए, किसमें फायदा है? भाई जिसमें कम लग रहा है उसमें फायदा है। यहां पर इनकम टैक्स में कम है तो इनकम टैक्स फॉलो होना चाहिए। लेकिन आगे देखो पढ़ते हैं आगे क्या है, इसका एक्सेप्शन भी है। ऐसा नहीं होगा हमेशा कि अगर दोनों में ऐसा है तो भाई इनकम टैक्स ही चलेगा। आगे देखो क्या है, if provision of DTAA are more beneficial, तो फिर किसकी मानेंगे, DTAA की मानेंगे, उसको फॉलो करेंगे। Then DTAA will apply. DTAA मतलब जो agreement, double taxation avoidance agreement हो रखा है, इसका भी एग्जाम्पल है देखो एक। For example if as per the DTAA with foreign country और स्पेसिफाइड टेरिटरी रॉयल्टी पर टैक्स लग रहा है 10% DTAA में, Then it will be beneficial to apply DTAA instead of section 115A of Income Tax Act, since 10% rate of DTAA will apply without surcharge and education cess. देखो यहाँ पर क्या बात बोली गई है, यहाँ पर प्रोविजन से लिंक किया गया है। जो रॉयल्टी इनकम होती है ना, फॉरेन से कमाते हैं, उस पर टैक्स की रेट इनकम टैक्स में कितनी है, दस परसेंट है। दस परसेंट लगता है, फिर उस पर अगर सरचार्ज लिमिट से ऊपर हो तो surcharge, health and education cess वगैरह लग जाते हैं। DTAA में सिर्फ एक रेट लगती है और कुछ नहीं लगता। DTAA में एक रेट लगती है, सीधी फ्लैट जो बता रखी होती है। अब इस एग्जाम्पल में ये बोला गया कि DTAA में टैक्स की रेट कितनी है, टेन परसेंट। ये देखो DTAA में टैक्स की रेट कितनी रखी गई है, टेन परसेंट। और इनकम टैक्स एक्ट में भी उस इनकम पर टैक्स की रेट कितनी है, टेन परसेंट। तो लेकिन बोल रहे हैं DTAA अप्लाई करो, ज्यादा फायदा होगा। क्यों होगा बताओ, कारण क्या है? कारण यह है कि इनकम टैक्स में टेन परसेंट के ऊपर health and education cess, surcharge ये भी लग जाते हैं, और बाय चांस हो सकता है कि इसमें आठ परसेंट ही हो DTAA में, तो भी वही लगाने। अगर दोनों में बराबर रेट है DTAA में और इनकम टैक्स एक्ट में बराबर है, तो बताओ कौन सी लगाओगे, DTAA। अगर DTAA में कम है इनकम टैक्स में ज्यादा है तो कौन सी लगाओगे, DTAA। और अगर DTAA में ज्यादा इनकम टैक्स में कम है तो कौन सी लगाओगे, इनकम टैक्स की लगाओगे। जो बेनिफिशियल है वो फॉलो किया जाएगा। फिर एक बात बोली गई है गार, गार के बारे में हम बाद में ही बात करेंगे, ठीक है। गार के बारे में स्पेशली अलग से ही बात अपन करेंगे क्योंकि डिटेल टॉपिक है। अभी अपन इधर आ जाते हैं, नोट कर लेते हैं चीजों को, देन अपन आगे बढ़ेंगे। ये आपने नोट कर लिया था क्या? ये जो भी बात अभी अपन ने लिखी उसी के अपन ने कॉन्सेप्ट पढ़ लिए बुक से, और इसको नोट भी कर लो इन शॉर्ट। ये कर लिया था, पूरा हो गया था, ये सारी चीजें नोट हो चुकी है, तो अपन आगे ये कर लो। अगर प्रोविजंस में कॉन्ट्राडिक्शन हो रहा है तो कौन सा चलेगा भाई, DTAA चलेगा। और टैक्स रेट ऐसे अप्लाई करनी है जिसमें फायदा है, दोनों में से जिसमें भी फायदा है।
देखो मान लीजिए इनकम टैक्स में टेन है, DTAA में इलेवन है, आपको इफेक्टिव देखना है, इफेक्टिव एट द एंड क्या है सब कुछ करने के बाद, जिसमें फायदा होगा उसके साथ जाओ। मान लो टेन परसेंट इनकम टैक्स में दिख रही है लेकिन पता चल रहा है surcharge, health and education cess लग के वो इफेक्टिवली ज्यादा पड़ रही है, तो फिर DTAA के साथ जाओ क्योंकि वो फायदे में रहेगा। सर क्रेडिट कैसे मिलेगा? क्रेडिट मिलेगा वो तो अपन सीखेंगे कैसे मिलेगा, इस पर तो हमने अभी बात ही नहीं करी क्रेडिट कैसे मिलता है क्या, वो तो डिटेल टॉपिक है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन है उसके। इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं पढ़ा क्या आपने जीएसटी के अंदर? पिछले वाले को जो टैक्स पे किया होता है उसका क्रेडिट मिल जाता है तुमको और डिफरेंस पे करना होता है। यही समझ लो तुम अभी के लिए, फिलहाल के लिए, सिंपल बनाने के लिए। दूसरे देश में जो टैक्स बन पे किया ना उसका इनपुट टैक्स क्रेडिट टाइप मिल जाता है। अब देखो यहां पर इन बातों को पढ़ते हैं। अब देखो होता क्या है कि जब डबल टैक्सेशन होता है, दो बार टैक्स लगता है, तब उस दो बार टैक्स लगने को रिलीफ के जरिए कम किया जाता है, एग्रीमेंट्स बना करके कम किया जाता है। मैंने आपको बताया भी था कि रिलीफ देने के लिए क्या किए जाते हैं, एग्रीमेंट किए जाते हैं। एक होती है बायलैटरल रिलीफ जो कि सेक्शन 90 में दी जाती है, और एक होती है यूनिलैटरल रिलीफ जो कि कहाँ दी जाएगी, सेक्शन 91 में। और ये बायलैटरल यूनिलैटरल के ही प्रैक्टिकल क्वेश्चन हमको करने हैं, वो क्वेश्चन बैंक से करेंगे अपन। अब बायलैटरल रिलीफ के अंदर भी देखो दो मेथड है रिलीफ देने के, एक को हम बोलते हैं एग्जम्पशन मेथड और एक को हम क्या बोलते हैं, टैक्स क्रेडिट मेथड। तो हमको ओवरऑल पढ़ना क्या क्या है यहां पर, रिलीफ में तीन चीजें हमको पढ़नी है। एक अपन को यहां पर यह पढ़ना होगा कि ये एग्जम्पशन मेथड में कैसे टैक्स कम होता है, double taxation, tax credit method में कैसे टैक्स कम होता है, और यूनिलेटरल रिलीफ के जरिए कैसे टैक्स कम किया जाता है, डबल टैक्सेशन कैसे कम किया जाता है। अगर हम बात करें बायलेटरल रिलीफ, तो बायलेटरल रिलीफ में आपको एग्जम्पशन देने के, क्रेडिट देने के दो तरीके बताए गए, जो कि यहां पर आपको दिख भी रहे होंगे। एक को बोलते हैं एग्जम्पशन मेथड और एक को बोलते हैं tax credit method. Exemption method में जनरली क्या होता है कि टैक्स एक ही कंट्री में लगता है। सपोज वही सेम अपना शाहरुख खान वाला एग्जाम्पल लेते हैं कि शाहरुख खान ने 10 लाख रुपए यूएस में कमाए और कमा करके इंडिया में आ गया।
अगर टैक्स एग्जम्पशन मेथड वाला कुछ एग्रीमेंट हो रखा है तो इसमें दोनों कंट्री मिल बैठ के बैठेगी और क्या करेगी, वो एक ही जगह टैक्स लगवाएगी, बोलेगी एक ही कंट्री में टैक्स लगने दो और दूसरे में क्या कर दो, एग्जम्प्ट ही कर दो, टैक्स लगाओ मत। एक तो ये होता है। दूसरा होता है टैक्स क्रेडिट मेथड, वो वही होता है जो मैं अभी बता रहा था। यहां पर क्या होगा कि आप यूएस में टैक्स पे करके आए हो, इंडिया में आ गए, इंडिया वाले बोले हम भी टैक्स तो लेंगे तुमसे पूरे, बट जो टैक्स तुम यूएस में पे करके आए हो उसका हम क्या दे देंगे तुमको, क्रेडिट दे देंगे। ये दोनों मेथड होते हैं। टैक्स एग्जम्पशन मेथड में इनकम एक ही कंट्री में टैक्सेबल होती है। टैक्स क्रेडिट मेथड में क्या होता है कि जो दूसरी कंट्री में तुमने टैक्स पे किया है उसका क्या मिल जाता है तुमको, क्रेडिट मिल जाता है और टैक्स लाइबिलिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। देखो इसको पढ़ते हैं, फिर प्रैक्टिकल तो अपन नेक्स्ट क्लास से ही स्टार्ट करेंगे इसके। बायलैटरल रिलीफ क्या बोला गया, countries are entering into double taxation avoidance agreement with each other. दोनों कंट्री आपस में बैठ रही है और आपस में बैठ करके जो है उन्होंने एग्रीमेंट करा है। और इसके लिए सेक्शन 90 और 90 ए की अपन तरीके पढ़ेंगे जो कि प्रैक्टिकल होने वाले हैं। बायलैटरल रिलीफ देने के दो तरीके, पहला तो है एग्जम्पशन मेथड, जिसमें बोला गया है, देखिए क्या बोला गया है कि दोनों में से किसी एक ही कंट्री में इनकम टैक्सेबल की जाती है, दूसरी कंट्री उसको क्या कर देती है, एग्जम्प्ट कर देती है। वहीं टैक्स क्रेडिट मेथड में क्या होता है, देखो इनकम कितनी कंट्रीज में टैक्सेबल हो रही है, दोनों कंट्रीज में। जैसे शाहरुख खान वाला एग्जांपल है, यूएस भी टैक्स लेगा, इंडिया भी टैक्स लेगा, लेकिन इंडिया क्या करेगा फिर जो टैक्स वहां पे करके आए उसका क्या दे देगा, क्रेडिट दे देगा। Both countries in accordance with their respective tax laws जो भी उन्होंने बनाए हैं उसमें। मेन बात यह है कि दूसरी कंट्री क्या करेगी, जो उसकी होम कंट्री रेसिडेंस कंट्री होती है, जैसे शाहरुख खान की रेसिडेंस कंट्री इंडिया, वो क्या करेगी कि तुम बाहर जाकर के जो टैक्स दे के आए हो ना उसका क्या दे देगी, क्रेडिट दे देगी। तो ओवरऑल अपन ने बात क्या कर ली, अपन ने बात ये करी कि सर DTAA में होता क्या है कि DTAA क्यों बनाए जाते हैं, जब दो एक ही इनकम पर दो अलग-अलग कंट्रीज में डबल डबल बार टैक्स लग रहा होता बनाए। अब इस समस्या के समाधान के लिए क्या किया जाता है, भाई एक ही इनकम पर डबल टैक्स लग रहा है, क्या करती है फिर गवर्नमेंट्स, क्या बनाती है गवर्नमेंट्स, क्या बनाती है, DTAA बनाती है, डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट बनाती है, ताकि इन समस्याओं को दूर किया जा सके। अब DTAA के थ्रू क्या दी जाती है, टैक्स पेयर्स को रिलीफ दी जाती है, बायलैटरल रिलीफ मिलती है जनरली जब DTAA बना हुआ होता है तो। तो बायलैटरल रिलीफ कितने टाइप की होती है, दो टाइप की होती है। पहला मेथड क्या है बायलैटरल रिलीफ देने का, टैक्स एग्जम्पशन मेथड या एग्जम्पशन मेथड। इसमें क्या होता है, इनकम एक कंट्री में तो पूरे तरीके से एग्जम्प्ट कर दी जाती है और दूसरी कंट्री टैक्स ले लेती है। दूसरा मेथड कौन सा है, टैक्स क्रेडिट मेथड। इसमें क्या होता है कि दूसरी कंट्री में जो टैक्स तुमने पे किया है उसका क्या मिल जाता है, क्रेडिट मिल जाता है आपको। ये बात यहां तक कि क्लियर है कि नहीं, फटाफट से बताओ यस और नो।
क्लियर है इतनी बात? ठीक है, चलिए आज हम इतना ही करेंगे। नेक्स्ट क्लास में इन्हीं के प्रैक्टिकल करने हैं, एग्जम्पशन मेथड के और टैक्स क्रेडिट मेथड के प्रैक्टिकली सॉल्व करेंगे कि किस तरीके से ये प्रैक्टिकली सॉल्व होते हैं।